हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Taruna Yadav, assistant professor GCW Tosham college की ओर से हिंदी की अपनी इस कक्षा में आप सभी का स्वागत करती हूँ। स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे धर्मवीर भारती जी की कविता विप्रलब्धा। विप्रलब्धा कविता के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता दूँ कि ये जब श्री कृष्ण जी मथुरा चले गए थे तो उस समय राधा जो है उनकी वियोग अवस्था में अपने मनोभावों को प्रस्तुत कर रही है विप्रलब्धा कविता में। और यह कविता धर्मवीर भारती जी के जो उनका खंड काव्य है कनुप्रिया, उसमें से ली गई है। कनुप्रिया के पांचवें सोपान इतिहास में वर्णित विप्रलब्धा नामक गीत से यह कविता आपकी ली गई है और कनुप्रिया काव्य रचना का अंतिम गीत है आपकी यह कविता। तो स्टूडेंट्स, आइए हम करते हैं धर्मवीर भारती जी की कविता विप्रलब्धा। कवि कहते हैं, बुझी हुई राख, टूटे हुए गीत, डूबे हुए चांद, रीते हुए पात्र, बीते हुए क्षण सा मेरा यह जिस्म, कल तक जो जादू था, सूरज था, वेग था, तुम्हारे आश्लेष में आज वह जूड़े से गिरे हुए बेले सा टूटा है, मलान है, दुगना सुनसान है, बीते हुए उत्सव सा, उठे हुए मेले सा। देखो, प्रसंग की अगर बात करें स्टूडेंट्स तो प्रसंग में हम लिख सकते हैं कि प्रस्तुत पद हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक समकालीन हिंदी कविता में संकलित कविता विप्रलब्धा से लिया गया है या अवतरित है। यह कविता डॉक्टर धर्मवीर भारती की प्रसिद्ध काव्यकृति कनुप्रिया के पांचवें सोपान इतिहास में वर्णित विप्रलब्धा नामक गीत से ली गई है और यह कनुप्रिया काव्य रचना का अंतिम गीत है। कवि ने यहाँ नायिका राधा की विरह अवस्था का चित्रण बहुत ही सुंदर ढंग से किया है। ठीक है, तो कवि कहते हैं, बुझी हुई राख, टूटे हुए गीत, डूबे हुए चांद, रीते हुए पात्र, बीते हुए क्षण सा मेरा यह जिस्म है। अब देखो, यहाँ पर श्री कृष्ण के मथुरा जाने पर जब राधा जो है अकेली रह गई थी तो राधा को यह अकेलापन काटने को दौड़ता है। कृष्ण विरह में पीड़ित राधा अपनी स्थिति बताती हुई कहती हैं कि जब से श्री कृष्ण उन्हें छोड़कर गए हैं तब से उनकी स्थिति बुझी हुई राख, यानी उनकी स्थिति कैसी हो गई है, उसी समय से उनकी स्थिति उस राख के समान हो गई है जो अब बुझ चुकी है। वह टूटे हुए गीत, और वह अब उस गीत की भांति हैं जिसके सुर भंग हो चुके हैं या बिगड़ चुके हैं। ठीक है, डूबे हुए चांद, वह तो अब उस चांद के समान है जो डूब चुका है।
रीते हुए पात्र। अब तो उसका शरीर खाली बर्तन तथा बीते हुए क्षण यानी बीते हुए पलों की भांति ही शेष रह गया है। कहने का भाव यह है स्टूडेंट्स कि उसका वर्तमान समय जो है वो नष्ट हो चुका है, अब तो वह अतीत बनकर रह गई है। कृष्ण को संबोधित करते हुए विरहिणी राधा आगे लिखती है या कहती है, कल तक जो जादू था, सूरज था, वेग था, तुम्हारे आश्लेष में आज वह जूड़े से गिरे हुए बेले सा टूटा मलान है। कि कल तक उसने श्री कृष्ण की याद तथा उसके आलिंगन का जो जादू महसूस किया था, जो किसकी तरह था, सूरज था, यानी पवित्र सूर्य की भांति था, उससे उस युक्त युक्ति को पूर्णतः जान लिया था, लेकिन आज वह स्नेह एवं प्यार कहाँ है। आज जो इस विरहिणी राधा की स्थिति उस बेल के फूल की भांति हो गई है, जो एक बार जूड़े में लगा तो लिया जाता है, लेकिन जब रात को नायिका सोती है तो उस जूड़े का फूल टूट टूट कर गिर जाता है। तो आज वह जूड़े से गिरे हुए बेले सा टूटा मलान है, यानी कि आज वह जूड़े से नायिका ने कि, किसी फूल को जूड़े में लगा लिया और वो फूल फिर रात को सोते हुए टूट टूट कर गिर गया, तो फिर वो क्या दोबारा लगाया जा सकता है? नहीं लगाया जा सकता ना। तो राधा कहती है कि मेरी स्थिति उस बेल के उस फूल की तरह है जो बालों के जूड़े से रात को सोते समय टूट कर गिर जाता है और फिर उस टूटे हुए उस फूल को पुनः जूड़े में फिर से नहीं लगाया जा सकता। आज राधा की स्थिति यही है, यानी कि सब कुछ टूटा हुआ तथा उदास राधा को दिखाई दे रहा है। दुगना सुनसान है, बीते हुए उत्सव सा, उठे हुए मेले सा। तो कवि क्या कहता है कि राधा क्या कह रही है, राधा अपनी व्यथा को प्रकट करते हुए कहती है कि दुगना सुनापन अब उसके जीवन पर छाया हुआ है। जिस प्रकार मेला या कोई उत्सव या कोई फेस्टिवल, कोई फंक्शन जब हमारे घर में भी आप देखते हो, अपने घरों में भी आप देखते हो कि जब कोई फंक्शन हमारा ख़त्म हो जाता है तो एकदम से घर में कितना सूनापन, कितना खालीपन सा दिखाई देता है ना। तो राधा ठीक उसी तरह से कहती है कि किसी मेला या उत्सव के बीच जाने पर एकदम खालीपन, सूनापन दिखाई पड़ता है। ठीक उसी प्रकार आज श्री कृष्ण के चले जाने पर राधा को भी वैसा ही कुछ महसूस हो रहा है। ठीक है। मेरा यह जिस्म टूटे खंडहरों की उजाड़ अंतपुर में छूटा हुआ एक साबित मणि जड़ित दर्पण सा, आधी रात दंस भरा बाहुहीन प्यासा सर्पीला कसाव एक जिसे जकड़ लेता है अपनी गुंजलक में। क्या कह रही है यहाँ पर राधा? कवि जो है राधा के माध्यम से कह रहा है कि राधा कहती है कि एक समय था जब उसे किसी प्रकार की कोई चिंता या किसी प्रकार का कोई जो है सोच नहीं था, समय भी उसके अनुकूल था, लेकिन आज स्थिति बदल गई है क्योंकि श्री कृष्ण जो है वो राधा को छोड़कर मथुरा चले गए हैं। अब उसका शरीर वैसा हो गया है जैसे किसी, अब क्या कहती है राधा, मेरा यह जिस्म यानी उसका यह शरीर टूटे खंडरों की उजाड़ अंतपुर में छूटा हुआ एक साबित, साबित नहीं है सॉरी साबुत है, साबुत मणि जड़ित दर्पण सा। तो राधा कहती है कि आज उसका शरीर वैसा हो गया है जैसे किसी टूटे फूटे खंडहर के उजाड़ महल के महिला कक्ष में कोई मणि, मणियों से जड़ा हुआ साबुत शीशा टंगा हुआ हो, यानी पूरा का पूरा दर, दर्पण जो है वो साबुत हो और मणियों से जड़ित हो और जो है महल जो है पूरा खंडर हो चुका हो। अंतपुर होता है महिला कक्ष, ठीक है। तो कह, कहती है राधा कहती है कि मेरी स्थिति भी वैसी ही हो गई है जैसे वो शीशा शीशा सिर्फ टंगा रह जाता है और पूरा महल जो है वो खंडर बना रह जाता है। यानी कि राधा कहती है कि उसका शरीर खंडर के सूने महल में टंगे मणियों से युक्त उस छोटे शीशे की भांति है जिसे आधी रात को दंश से युक्त, ये लिखा है ना, आधी रात दंश भरा, आधी रात को दंश से युक्त बाहुहीन, बाहुहीन यानी भुजाओं से हीन, प्यासा सर्पीला, प्यास प्यासा सर्पीला यानी सांप का कसाव यानी कि बंधन एक जिसे जकड़ लेता है। यानी कि राधा कहती है कि आधी रात को दंश से युक्त भुजा रहित जहरीले सांप के समान कसाव बुरी तरह से अपनी गिरफ्त में ले लेता है। उसका यह कसाव सांप के उस कुंडल के समान है, अपनी गुंजलक में, यानी गुंजलक का मतलब होता है कुंडल के समान है जो न टूट सकने वाला होता है। देखो सांप जब किसी को जकड़ लेता है तो उसको जब वो उसके चारों तरफ जो है इस तरह से उसको जकड़ लेगा तो सांप का जकड़न जो होता है वो छुटवाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, यानी ना न टूट सकने वाला होता है। तो राधा कहती कि उस कसाव को वो तोड़ नहीं सकती, वह कृष्ण अब यहाँ नहीं है, वह तो चला गया है, यानी कि मथुरा चला गया है। अब तो यहाँ पर राधा ही शेष है, उसका शरीर तथा उसकी पुरानी यादें ही बची हैं, ठीक है। आगे अगले पैराग्राफ में देखते हैं। अब सिर्फ मैं हूँ, यह तन है और याद है, खाली दर्पण में धुंधला सा एक प्रतिबिंब मुड़ मुड़ लहराता हुआ निज को दोहराता हुआ। तो राधा कहती है कि अब सिर्फ मैं हूँ, कहती कि अब मेरे अंदर और कुछ नहीं बचा है, अब मैं वो पहले वाली राधा नहीं हूँ, अब मेरा ये खाली जिस्म बचा है जो खाली बर्तन के समान है, बीते हुए क्षण के समान है। अब श्री कृष्ण यहाँ पर नहीं है, अब सिर्फ मैं हूँ, यह तन है यानी मेरा यह शरीर है और याद है यानी श्री कृष्ण की यादें हैं। खाली दर्पण में धुंधला सा एक प्रति प्रतिबिंब और जो है वो कहती है कि खाली दर्पण में, राधा कहती है कि खाली दर्पण में धुंधली सी एक परछाई है जो बार बार लहराती है तथा स्वयं को दोहरा भी रही है, ठीक है। यानी राधा कहना चाहती है कि राधा के पास अब श्री कृष्ण की यादों के सिवाय कुछ भी नहीं बचा है, ठीक है।
कौन था वह जिसने तुम्हारी बाहों के आवर्त में गरिमा से तन कर समय को ललकारा था? कौन था वह जिसकी अलकों में जगत की समस्त गति बंद कर पराजित थी? अब राधा श्री कृष्ण से कहती है कि हे कृष्ण, तुम्हारी राधा के स्वरूप में अब परिवर्तन आ चुका है, यानी अब वो पहले वाली राधा नहीं रही, अब वो एकदम से बेसहारा हो गई है और पूर्णतः असमर्थता को प्राप्त हो चुकी है। कृष्ण को संबोधित करते, कहते, करते हुए कहती है कि श्री कृष्ण, अब तुम ही बताओ कि वह कौन थी जिसने तुम्हारी बाहों का घेरा पाकर, कौन थी जिसने तुम्हारी बाहों के आवर्त में, यानी बाहों का आवर्त मीन्स होता है घेरा, घेरा पाकर बड़े ही गर्व, गरिमा यानी गर्व से तन कर समय को ललकारा था, यानी गर्व से, प्रेम से स्वयं को गौरवान्वित महसूस करते हुए समय को भी चुनौती दे डाली थी। कौन था वह जिसकी अलकों में जगत की समस्त गति बंद कर पराजित थी? तो राधा कह रही है कि तब तुम यह सुनकर गर्व से तन गए थे। राधा कृष्ण से पूछती है कि वह उसे बताए कि संसार की गति जिस राधा की अलको, अलको का मतलब होता है जुल्फे, बाल, ठीक है। तो राधा कहती है कि वह उसे बताए, कौन? श्री कृष्ण बताए कि संसार की गति जिस राधा की अलकों से रुक गई थी, जिसके इशारे से सभी दिशाएँ जुड़ गई थी, संसार का सब कुछ जिससे हार गया था, वह कौन थी, उसका नाम क्या था, ठीक है। कौन था वह जिसके चरम साक्षात्कार का एक गहरा क्षण सारे इतिहास से बड़ा था, सशक्त था, कौन था कनु वह। अब देखो आगे कहती है राधा जो है वो आगे कह रही है श्री कृष्ण से कि राधा अपने कौन था वह जिसके चरम साक्षात्कार का एक गहरा क्षण, राधा अपने लिए कह रही है इसमें श्री कृष्ण से कि बताओ वह कौन था जिसके चरम चरम साक्षात्कार यानी परम मिलन से परम मिलन का एक गहरा क्षण ही जिसके लिए सब कुछ हुआ करता था, सारे इतिहास से बड़ा था, यानी इतिहास भी जिसके सामने पराजित हो जाता था, वह अपने आप में सशक्त था, यानी इतना शक्ति संपन्न था कि इतिहास जो है उसके समक्ष असमर्थ था। अब दोबारा से कहते कौन था कनु, कनु का मतलब होता है श्री कृष्ण। अब वो श्री कृष्ण को संबोधित करते हुए राधा कहती है कि हे श्री कृष्ण बताओ, तुम ही बताओ, तुम्हारी बाहों में जो सूरज था, यानी तुम्हारी बाहों में मैं सूरज की तरह आलोकित थी, जादू था, और जो है उसके जब मैं तुम्हारी बाहों में आती थी तो एक जादू सा मुझे महसूस होता था, एक विस्मय, कौतुक के भाव जो थे वो आ जाते थे, जो दिव्य था, मंत्र था, अब सिर्फ मैं हूँ, यह तन है और याद है, मंत्र पढ़े बाण से छूट गए तुम तो कनु, शेष रही मैं केवल कांपती प्रत्यंचा सी। तो राधा कहती है कि जो जादू के समान था, जो अपने आप में अलौकिक होने के साथ एक मंत्र भी था, यानी वह दिव्य जादूमयी तथा प्रकाशमय नारी कोई और न होकर तुम्हारी राधा ही थी, लेकिन आज तुम्हारी वह राधा अतीत में दिखने वाली राधा जैसी नहीं रही, यानी अब मेरा पहले जैसा अस्तित्व नहीं रहा। अब तो मैं स्वयं जो है एक खाली बर्तन की तरह हो चुकी है, उसका शरीर तथा उसका जो मन है वो बिल्कुल ही टूट चुका है तथा उसकी यादें यानी श्री कृष्ण की यादें ही अब उसके पास शेष रह गई हैं। ठीक है, मंत्र पढ़े बाण से छूट गए तुम तो केवल कन्नू, तुम तो कन्नू, यानी अब श्री कृष्ण को फिर से कहती है राधा कि तुम तो किसी मंत्र पढ़े हुए बाण की भांति उससे छूटकर कहीं दूर चले गए हो। अब तो यहाँ धनुष की कांपती हुई प्रत्यंचा यानी कांपती हुई डोरी की भांति ही शेष रह गई है। कौन? यादें उसके जीव नहीं, सॉरी, वो स्वयं राधा कैसी रह गई है वो, यानी श्री कृष्ण जो थे वो मंत्र पढ़े हुए बाण की तरह छूटकर दूर चले गए हैं और अब राधा कैसी रह, रह गई है, जैसे धनुष की कांपती हुई डोरी की भांति ही वह केवल अकेली रह गई है। ठीक है, अब भी जो बीत गया उसी में बसी हुई, अब भी उन बाहों के छलाओं में कसी हुई। राधा कहती है कि उसके जीवन में जो कुछ बीत चुका है अब वह उसी की यादों में स्वयं को बसाए हुए हैं। अब वह श्री कृष्ण की भुजाओं के धोखे में कसी हुई है अभी तक। ठीक है, यानी कृष्ण के दूर चले जाने पर भी राधा जो है उसकी याद को भुला नहीं पा रही है और उसके आलिंगन के स्पर्श को महसूस करती करती रहती है और वह सोचती है कि श्री कृष्ण ने अभी भी मुझे अपनी भुजाओं में, अपनी बाहों में ले रखा है। जिन रूखी अलकों में मैंने समय की गति बांधी थी, हाय उन्हीं काले नागपासों से दिन प्रतिदिन क्षण प्रतिक्षण बार बार डसी हुई। अब राधा आगे कहती है कि जिन रूखे बालों से, अलकों के, अलकों का मैंने बताया ना कि अलकों का मतलब होता है बाल, तो यहाँ पर है रूखे, रूखी अलकों यानी कि रूखे हुए बालों से उसने समय की जिस गति को बाँध दिया था, आज वही रूखे बाल उसके लिए मुसीबत का कारण बने हुए हैं। कैसे मुसीबत का कारण बने हुए हैं? क्योंकि भाई आज श्री कृष्ण उनके पास नहीं है और उसके वो बाल जो हैं उन्हें बिल्कुल भी सुहाते नहीं, यानी ये रूखे बाल उसे किसी सांप की भांति जकड़े हुए हैं। ये दिन प्रतिदिन हर पल उसे सांप की तरह डसते रहते हैं। यानी राधा कहना चाहती है कि जो चीज़ें कृष्ण के साथ होने पर सुखद लगती थी, आज वह सारी चीज़ें दुखदाई बन गई हैं। राधा कहती है कि अब तो केवल वह बची है और उसका शरीर बचा है। अब सिर्फ मैं हूँ, यह तन है और संशय है, बुझी हुई राख में छिपी चिंगारी सा, रीते हुए पात्र की आखिरी बूंद सा, पाकर खो देने की व्यथा भरी गूंज सा। तो राधा कहती है कि अब तो सिर्फ वह केवल केवल और केवल राधा एक जो है खाली बर्तन की तरह, रीते पात्र की तरह बची हुई है। उसका शरीर जो है वो बिल्कुल टूट चुका है, उसकी, उसका मन जो है वो टूट चुका है, उसकी शंका बची है। अब तो मेरा शरीर उस चिंगारी के समान है। किस चिंगारी के समान है? बुझी हुई राख में छिपी चिंगारी, यानी जिसकी राख जो है बुझ चुकी है और उसमें दबी हुई एक चिंगारी सी बची हुई है। क्या पता जब श्री कृष्ण लौट कर आए तो यह चिंगारी फिर से प्रज्वलित हो उठे। ठीक है, अब तो मैं खाली बर्तन के उस आखिरी बूंद के समान हूँ। क्या कह रही है राधा कि अब तो मैं खाली बर्तन के उस आखिरी बूंद के समान हूँ जो पाकर खो देने की पीड़ा की गूंज के समान लगता है। तो यह थी आपकी कविता विप्रलब्धा। अब बात करते हैं इसमें विशेष की। तो स्टूडेंट्स, विशेष की अगर हम बात करें तो कवि ने विरहिणी राधा का सजीव चित्र अंकित किया है। आत्मकथात्मक शैली यहाँ पर विद्यमान है। उपमा रूपक जो है प्रश्नालंकार और इसके अलावा यहाँ पर और भी पुनरुक्ति प्रकाश अलंकारों का प्रयोग कवि ने किया है। श्रृंगार के वियोग पक्ष का वर्णन भी यहाँ पर कवि ने किया है। माधुर्य गुण विद्यमान है। भाषा सरल सहज भावानुकूल है। तत्सम शब्दों का प्रयोग भी कवि ने जहाँ तहाँ किया है। शब्द चयन सर्वथा उचित है और इसके अलावा मुक्त छंद का प्रयोग कवि ने यहाँ पर किया है। संस्मरण अलंकार का कवि ने भी यहाँ पर प्रयोग किया है। तो इस तरह से यह थी आपकी कविता विप्रलब्धा। इसमें कवि ने आपने पढ़ा कि राधा के विरह का वर्णन किया है। ठीक है, तो आशा करती हूँ स्टूडेंट्स की यह कविता आपको समझ आई होगी। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलना। मिलते हैं कल के लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।